सिर्फ एक चुटकी हल्दी पाउडर नाभि में लगा लो, आपके बाल स्किन यानी कि बाल काले रहेंगे, स्किन आपकी गोरी और टाइट रहेगी, साथ ही साथ स्किन ब्राइट रहेगी और स्किन में कभी भी झुर्रियाँ झाइयाँ कुछ नहीं पड़ेगा। यानी कि एक चुटकी हल्दी पाउडर के बेनिफिट अनेक हैं। तो हमारी किचन में मसालों के रूप में इस्तेमाल होने वाली हल्दी पाउडर में एंटी फंगल और एंटी बैक्टीरियल गुण होता है, जो कि हमारी त्वचा को, हमारे बालों को या हमारी सेहत के लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। तो आपको करना क्या है, आपको लेना है आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर। ये जो हल्दी पाउडर है, आप अगर नाभि में लगाओगे तो हल्दी पाउडर लगाने से आपको क्या होगा, आपका डाइजेशन सिस्टम भी अच्छा रहेगा। और जो मेरी माताएं बहनें हैं, उनको पीरियड के समय में जो तरेट में यानी कि पेट में दर्द रहता है, वो दर्द भी दूर होगा इसी नुस्खे से, इसी हल्दी पाउडर से। अब जो दूसरी सामग्री आपको लेनी है वो है दोस्तों नारियल का तेल। नारियल का तेल आप करीबन इसमें दो चम्मच भर करके डालिएगा। अगर आपके पास में नारियल का तेल नहीं है, कोकोनट ऑयल नहीं है, तो आप इसमें डालिएगा सरसों का तेल, ठीक है ना। दोनों तेलों में से कोई सा भी तेल आप ले सकते हो। और ये जो हमारा नारियल का तेल है, ये हमारी सेहत के लिए बहुत अच्छा होता है। हमारे बालों को समय से पहले सफ़ेद नहीं होने देगा, हमारे बालों को काला घना लंबा सिल्की शाइनी बनाएगा। यानी कहने का मतलब है, अगर आपके बालों की ग्रोथ रुक गई है, आपके बाल दो मुँहे हो चुके हैं, समय से पहले सफ़ेद हो रहे हैं, या आपके बाल बहुत ज़्यादा टूट रहे हैं, झड़ रहे हैं, या आपके बालों में डैंड्रफ हो गया है, दोस्तों सारी समस्याएं ख़त्म करके आपके बालों का रिपेयर करेगा, आपके बालों को जड़ों से मजबूत बनाएगा, काला बनाएगा, घना बनाएगा। अब अगली जो सामग्री इसमें डालनी है वो है दोस्तों लेमन। नींबू का रस हमें बहुत ज़्यादा नहीं डालना है, मात्र दो से तीन ड्रॉप यानी दो से तीन बूंद आपको इसमें डालनी है। ये नींबू इसलिए हम डाल रहे हैं ताकि ये सफाई कर सके। किसकी? आपकी नाभि की। आपने देखा होगा कि नाभि में जो धूल मिट्टी गंदगी भर जाती है तो उसकी वजह से हमारी नाभि में शुद्ध ताज़ी हवा नहीं जा पाती है, या फिर आप अगर उसमें तेल भी लगाते हैं तब भी वो तेल अंदर तक नहीं जाता है। दोस्तों नाभि में आप लोग जानते होंगे, जब गर्भाशय में जब कोई माँ बनने वाली होती महिला, गर्भाशय में जो बच्चा होता है नाभि द्वारा ही उसका भोजन जाता है उसके पेट में। तो इसी तरीके से आप ये मत सोचना कि अब हम नाभि में हल्दी लगाएंगे तो इससे हमें कैसे हमारे बाल काले होंगे, इसी से होंगे और बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद है। यानी कि आपके फुल बॉडी को ये रिपेयर करेगा, साथ ही साथ आपके बालों को भी घना काला मजबूत बनाएगा, नए बाल उगेंगे।
तो ये जो नींबू का रस है ये गंदगी को साफ़ करेगा और जिससे कि आप ये जो तेल लगाएंगे, ये जो हल्दी पाउडर लगाएंगे, ये नाभि के अंदर तक जा सके, ठीक है ना। तो आपको क्या करना है, नाभि में जिस टाइम आप आराम करने जाएं, जैसे कि दोपहर में सो रहे हैं या रात में सो रहे हैं, तो दोपहर में अगर एक घंटे के लिए आप नींद लेते ही लेते होंगे, तो उस समय जिस टाइम आप आराम करने जा रहे हो उस समय इस लिक्विड को, इस पेस्ट को अपनी नाभि में लगा लें अच्छे से। तो जैसे कि आप फोटो में देख रहे हैं, इस तरीके से आपको अंगूठे से या उंगली की मदद से आपको नाभि में इसको लगा लेना है। इसको आप एक बार बना करके रख लीजिए, खरा, रख लीजिए, ख़राब नहीं होगा, ठीक है। तो आप इसको बना लीजिए और इसको जब आप लेटने जाएं, आराम करने जाएं, तो इस, आप इसे, इस लिक्विड को अपनी नाभि में लगा लें, जैसे कि आप पिक्चर में देख सकते हैं। इस तरीके से आप नाभि में लगाइए इसको और लगा करके दो घंटे के लिए छोड़ दीजिए। और जब रात में आप सोने जाएं तो रात में भी आप अपनी नाभि में इस लिक्विड को लगा लीजिए, इस पेस्ट को, और लगा करके रात भर के लिए छोड़ दीजिए। आप देखना कुछ दिन के प्रयोग से, और सुबह आप अपनी नाभि को साफ कर लें गीले कपड़े से, ठीक है ना। अगर दोपहर में लगा रहे हैं, दोपहर लेटने जा रहे हैं, तो दो घंटे दोपहर में लगा लें और गीले कपड़े से साफ कर दें। इस तरीके से नियम से आप एक महीने तक कर लीजिए, हंड्रेड परसेंट मैं आपसे बोल सकती हूँ, आप देखना आपकी त्वचा, आपके बाल रिपेयर हो जाएंगे। त्वचा में आपके अगर मुहासे हैं तो वो भी ख़त्म हो जाएंगे, झाइयाँ हैं तो वो भी ख़त्म हो जाएंगी, झुर्रियाँ हैं तो वो भी ख़त्म हो जाएंगी। आपकी जो त्वचा है टाइट ब्राइट होगी और बाल आपके काले घने लंबे मजबूत हो जाएंगे। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें।